आवाज़ की दुनिया के दोस्तों को नरेश शर्मा का प्यार भरा नमस्कार। आज से चार साल पहले radiO VITASTA के इस पौधे का रोपण किया गया था और इन चार सालों में हमने अपनी कला से, अपनी मेहनत से इसको बहुत सींचा है और इसको सींचने के बीच में radiO VITASTA के फाउंडर डायरेक्टर Bharat Sopori जी का बहुत बड़ा हाथ है। और दोस्तों, इसको सींचते सींचते आज ये इस अवस्था के बीच में आ गया है कि आज ये बहुत बढ़िया फल भी दे रहा है और इसकी खुशबू भी हम लोग महसूस कर रहे हैं। तो इसी उपलक्ष्य के बीच में radiO VITASTA के चार वर्ष पूरे होने पर आज हमने एक विशेष कार्यक्रम का आयोजन किया है, महिला काव्य गोष्ठी। और आज के इस कार्यक्रम के बीच में हमारे साथ जानी मानी कवयित्रियां मौजूद हैं। मैं सबसे पहले हमारे स्टूडियो में मौजूद हमारे मौजिज मेहमान दीया शर्मा जी, आपका स्वागत करता हूं।
धन्यवाद सर।
और इनके साथ हैं अंजलि सिफर।
बहुत शुक्रिया सर।
आप ये मत सोचिएगा कि सिफर, इस सिफर में ही सब कुछ छुपा हुआ है। अगर सिफर ना हो तो महत्व ही नहीं होता अंकों का। जब सिफर लगती है तो अपने महत्व को कई गुना बढ़ा देती है। तो मैं एक बार फिर से स्वागत करता हूं अंजलि सिफर जी का radiO VITASTA के आज के इस विशेष कार्यक्रम के बीच में।
बहुत शुक्रिया।
और इन दोनों के साथ में एक ऐसी खूबसूरत आवाज़ हमारे साथ में है जो आपको महकने पर मजबूर कर देगी, और वो बहुत दिव्य आवाज़ है दिव्या भसीन कोछड़ जी की।
बहुत शुक्रिया सर।
हमारे साथ ये तीन हस्तियां हैं जो आज काफ़ी कुछ करेंगी, कुछ बातें करेंगे इनके साथ में, कुछ खट्टी मीठी इनसे इनके अनुभव जानेंगे और साथ में इनकी कला का हम आनंद उठाएंगे। तो मैं सबका परिचय दे चुका हूँ। आज का हमारा जो कार्यक्रम है, इस कार्यक्रम का शीर्षक है SAFAR EHSASON KA। तो SAFAR EHSASON KA के बीच में हमारे सभी दर्शकों का और श्रोताओं का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के कार्यक्रम की शुरुआत मैं एक परिचय से करवाता हूँ और वो परिचय है दिव्या भसीन कोछड़ जी का।
हमारा आज है जो कल, वही इतिहास होगा फिर। हमारा आज है जो कल, वही इतिहास होगा फिर। नई पीढ़ी को दे पाए क्या ये एहसास होगा फिर। नई पीढ़ी को दे पाए क्या ये एहसास होगा फिर। अगर भाषा या मजहब पर झगड़ते रह गए हम तो, अगर भाषा या मजहब पर झगड़ते रह गए हम तो, नहीं रस खान गालिब और न तुलसीदास होगा फिर। नहीं रस खान गालिब और न तुलसीदास होगा फिर।
वाह, क्या बात है। नहीं रसखान ना तुलसीदास होगा फिर।
बहुत शुक्रिया सर।
बहुत बहुत खूबसूरत अंदाज के बीच में आपने पेश किया। मैं आपको एक चीज़ बताऊं, आप सभी को और अपने सुनने वालों और जो हमारे दर्शक हैं उनको भी, शंख तुम चूम लो, सीप मैं चूम लूं। शंख तुम चूम लो, सीप मैं चूम लूं, क्या पता फिर ये चुंबन मिले ना मिले।
सीप मैच। वाह, बहुत खूबसूरत,
वाह, क्या बात,
शंख तुम चूम लो, सीप मैं चूम लूं, क्या पता फिर ये चुंबन मिले ना मिले। RADIO VITASTA की खुशबू को सहेज लो दिल में, RADIO VITASTA की खुशबू को सहेज लो दिल में, क्या पता फिर ये चंदन मिले ना मिले, क्या पता फिर ये
वाह,
बहुत बहुत अच्छे सर, बहुत बढ़िया,
चंदन मिले ना मिले। तो अभी आप को परिचय के रूप में मैंने आपके सामने पेश किया जो हमारी आज की मेहमान दिव्या भसीन कोछड़ जी हैं, और इनके साथ मैंने आपको जैसा पहले परिचय दिया ही था कि हमारे साथ हैं दीया शर्मा। दिया अपने आप में ही एक रोशनी है और ये जहाँ से शुरू होती हैं वहाँ से अंधकार को दूर कर देती हैं। तो कला के रूप में अपनी रोशनी को बहुत जगह बिखेर चुकी हैं और आज उसी रोशनी से हम सबको प्रज्वलित करने के लिए RADIO VITASTA के स्टूडियो के बीच इस विशेष कार्यक्रम में मौजूद हैं। आइए सुनते हैं दीया शर्मा जी को। दिया जी, कैसी हैं आप?
मैं कैसी हूँ? बेहद खूबसूरत किताब सी हूँ,
वाह,
बेहद खूबसूरत किताब सी हूँ जिसमें अनगिनत पन्ने हैं,
क्या बात है,
जिन पर अनगिनत ख्वाब, ख्याल, खूबसूरत एहसास हर एक पन्ने पर स्याही ने बिखेर रखे हो। बेहद खूबसूरत किताब सी।
वाह वाह, क्या बात है,
क्या बात।
बहुत बढ़िया।
बहुत बेहद
वह किताब जो अच्छे पाठकों को बेहद पसंद हो, वह किताब जो अच्छे पाठकों को बेहद पसंद हो, जैसे अमृता प्रीतम का इश्क हो।
ओहो,
वाह वाह,
जिंदगी के हर पड़ाव को झेलती हुई अल्हड़ सी, नादान सी, और कभी कभी कहीं कहीं बेहद परिपक्व भी। कभी सूखे पतझड़ सी, कभी वासंती बहारों सी, कभी कभी पुरवैया की मदमस्त बयारों सी, और कभी सावन की ठंडी फुहारों सी,
क्या बात है।
और कभी कभी सर्दी की ठिठुरन सी, और कभी सर्दी में जलता अलाव सी, और कभी कभी ठंडी छांव सी, और भी न जाने क्या क्या कितना कुछ। सचमुच मैं बेहद खूबसूरत किताब सी,
क्या बात है, सचमुच में बहुत खूबसूरत किताब हूँ।
जिसके एक पन्ने को पढ़ो तो अगले पन्ने पढ़ने को जी चाहे। बिल्कुल वही किताब, हाँ सब कुछ है इस किताब में, सब कुछ, मगर वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में कवर पेज, हम जिसको जिल्द कहते हैं, मतलब कवर पेज नहीं है बस इस किताब का, कुछ पन्ने हैं बस वही किताब है। बाकी किताब बेशानदार और जानदार है। अरे हाँ, कोई नाम भी तो नहीं है ना इस किताब का, और भला हो भी कैसे, नाम तो जिल्द पर होता है, मतलब कवर पेज पर होता है ना, और जिल्द तो है ही नहीं, मतलब कवर पेज तो है ही नहीं। खैर फिर भी खूबसूरत किताब हूँ बिना जिल्द के।
बहुत खूब, बहुत खूब, लाजवाब।
क्या बात।
दर्शकों, देखा आपने इस खूबसूरत किताब जिसका नाम दीया शर्मा है, इसने अपने चंद शब्दों से ही सारे मौसमों का एहसास करा दिया। गर्मी भी, सर्दी भी, बरसात भी, ठंड की ठिठुरन भी और एहसासों की तपिश भी, क्या नहीं छोड़ा। खैर, बहुत खूब दिया जी। और आइए अब हम आगे बढ़ते हैं और मधुर स्वर के बीच में सुनते हैं हमारी अगली मेहमान अंजलि सिफर जी को।
शुक्रिया।
एक कलाकार का परिचय शायद उसका सुखन बेहतरीन उसका परिचय है तो मैं अपने सुखन की बात करती हूँ। सुखन मेरा मेरे मन के ही मन को की है एक माला। कहीं हिंदी कहीं उर्दू का मोती इसमें है डाला। लिया एक प्रेम का धागा मोहब्बत की गिरह बांधी।
विचारों की ही अभिव्यक्ति को है अल्फाज में ढाला। विचारों की ही अभिव्यक्ति को है अल्फाज में ढाला। शुक्रिया।
बहुत अच्छे दी।
बहुत
बहुत ही गहरी बात अब कह गए हैं अंजलि सिफर जी के विचारों की अभिव्यक्ति को। क्या बात है, इन्होंने शब्दों में ढालकर हमने सामने पेश किया। और दोस्तों आइए कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये जो तीन हस्तियां हमारे साथ मौजूद हैं, इनके साथ बातचीत का सिलसिला भी होना चाहिए ताकि हम इनको थोड़ा सा जान पाएँ, पहचान पाएँ। इनकी कला तो हमारे सामने आ ही रही है, तो जान पहचान का सिलसिला शुरू करते हैं। सबसे पहले अब मेरे बाएं तरफ जो बैठी हुई हैं हमारी आज की मेहमान दिव्या भसीन कोछड़ जी। दिव्या जी, आप अब इसके पश्चात हमें क्या सुनाएंगी? क्या कभी आपने किसी के साथ प्यार किया है?
जी, मैंने माँ बाप मतलब माता पिता अपने और अपने बच्चों से, अपने पतिदेव से, अपने परिवार से और जो जो मुझे अच्छा लगा ज़िंदगी में, मेरे दादा दादी जिनके मैं बहुत करीब रही। सर एक छंद है, घर में बंटवारे की स्थिति हर किसी के घर में होती है, लेकिन ये बंटवारा कभी कभी तो आपसी साझेदारी से होता है और कभी कभी मनभेद और मतभेद के साथ होता है। तब कुछ पंक्तियां लिखने का प्रयास किया है
जी, पेश कीजिए।
कि खून आंख भर आया, शत्रु लगे माँ का जाया, भाई भाई के अलग क्यों विचार हो गए, शब्दों के लगे तीर बढ़ती गई थी पीर, टूट कर एक से दो परिवार हो गए, रिश्तों के खून सनी मिली हमें देहरी भी, चीखते थे चोटिल जो सब द्वार हो गए, और आंगन खड़ी दीवार देख रही मालाचार, सोचती गलत कहाँ संस्कार हो गए, सोचती गलत कहाँ संस्कार हो गए।
बहुत वास्तविक बात आपने वो कही है जो आजकल हमारे जीवन के बीच में घटित होती है। कहाँ पर संस्कार गलत हो गए हैं माँ सोचती ही रह जाती है, लेकिन जो साथ है असल में ये उसका असर होता है कि संस्कार, माँ बाप जो संस्कार देना चाहते हैं वो अपनी जगह पे रह जाते हैं और जो हम लोगों का साथ होता है वो अपना रंग छोड़ जाते हैं। तो दोस्तों, आप सुन रहे हैं RADIO VITASTA, हम सफ़र ज़िंदगी का, आपका अपना रेडियो, आपकी आवाज़ दिल से। आओ सीखें एक नया दौर बंदगी का।
आओ सीखें एक नया दौर बंदगी का, गम परेशानी गुर्बत करें दूर जो किसी का।
वाह वाह।
गम परेशानी गुर्बत करें दूर जो किसी का, RADIO VITASTA बने आपके दिल की आवाज़। RADIO VITASTA बने आपके दिल की आवाज़। आप भी बार बार कहें यही है, यही है, यही है हम सफ़र ज़िंदगी का, हम सफ़र ज़िंदगी का।
बहुत बहुत बढ़िया सर।
तो आइए अब आगे बढ़ते हैं इस कार्यक्रम को लेकर, सुनते हैं अंजलि सिफर जी को। अंजलि जी, आप अपनी जो भी रचना कहना चाहेंगी, आप काफ़ी अनुभवी हैं, बहुत जगह के ऊपर आप कार्यक्रम दे चुकी हैं और देती रहती हैं।
जी।
अपने जीवन की कोई ऐसी घटना मुझे बताइए कार्यक्रम के दौरान जो आपको अभी तक ना भूली हो।
ये तो इस तरह से बहुत सी घटनाएं होती हैं, अब एकदम से याद करना मुश्किल है, लेकिन हाँ, मैं अपने जो मेरा ये सफ़र शुरू हुआ जिससे लेखनी का, उससे जुड़ी एक घटना ये ज़रूर मैं साझा करना चाहूँगी कि एक कविता मैंने भेजी अखबार में छपने के लिए और शाम को ही मुझे एक फ़ोन आता है कि क्या आपने अपनी कविता पढ़ी? तो मैं हैरान हुई कि तो मैंने आज सुबह मेल किया है, तो आज का अखबार तो आ चुका है, तो शाम को कैसे मतलब ये मैं पढ़ सकती हूँ? तो उन्होंने बोला आप फेसबुक पर हैं? मैं हूँ तो तो ठीक है, मैं आपको लिंक भेजता हूँ, आप देखिए। और मेरे लिए ये फेसबुक की दुनिया लेखन से जुड़ी हुई एक एलिस इन वंडरलैंड की तरह थी। मैं नहीं जानती थी कि इस तरह से फेसबुक पर भी लोग लिखते हैं, प्रतिक्रियाएं देते हैं। और जब मैंने अपनी कविता देखी तो उस पर उस समय तक कुछ पचास से लगभग ज़्यादा कमेंट्स आ चुके थे, जो मेरे लिए बिल्कुल नया अनुभव था। और मैं ये कहूँगी कि इसी चीज़ ने मेरे लिए आगे के लिए जो है वो सृजन का रास्ता खोला। हालांकि सृजन का सफ़र मैं लगभग बीस साल पहले रफ़ कॉपी में ज़रूर शुरू कर चुकी थी, तो रफ़ कॉपी से दुनिया तक पहुंचने का ये जो सफ़र है वो फेसबुक के माध्यम से इस छोटी सी घटना ने शुरू किया। तो ये मैं अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं भूल सकूँगी।
वाह, तो ये आप सुन रहे थे सिफर का सफ़र। तो आइए आप सुनते हैं इनकी ये रचना।
जी, RADIO VITASTA की चौथी वर्षगांठ है, बहुत बधाई देते हुए सभी को। और आपने महिला काव्य गोष्ठी से शुरुआत की, तो तमाम नारी शक्ति को मैं समर्पित करती हूँ अपनी गज़ल। किसी सहरा में हरियाली की सूरत हूँ, मैं औरत हूँ।
किसी सहरा में हरियाली की सूरत हूँ, मैं औरत हूँ, सफ़र में धूप के साए सी राहत हूँ, मैं औरत हूँ।
मैं औरत हूँ।
वाह वाह, बहुत खूब बहुत खूब।
सफ़र की धूप में साए से राहत हूँ, मैं औरत हूँ। और हवा आकाश मिट्टी जल अगन भी है ज़रूरी पर, हवा आकाश मिट्टी जल अगन भी है ज़रूरी पर, नए जीवन की एक मैं भी ज़रूरत हूँ, मैं औरत हूँ।
मैं औरत हूँ। बहुत अच्छे।
बहुत शानदार।
बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे।
बहुत शुक्रिया। चढ़ूं मैं चाक पर हर बार एक मिट्टी नई बनकर। न सिर्फ महिला शक्ति, सभी लोग मुझे लगता है इससे सहमत होंगे। चढ़ूं मैं चाक पर हर बार एक मिट्टी नई बनकर, मगर हर रूप में केवल मोहब्बत हूँ, मैं औरत हूँ।
मैं औरत हूँ।
वाह
बहुत अच्छे
बहुत सुंदर।
वाह,
बहुत अच्छे थी।
नहीं हूँ चीज़ मैं कोई सजावट की ज़रूरत की, नहीं हूँ चीज़ मैं कोई सजावट की ज़रूरत की, रहूँ जिस घर में भी उसकी मैं बरकत हूँ, मैं
क्या बात
मैं
औरत हूँ।
मैं औरत हूँ।
औरत हूँ। वाह
और आखिरी दो पंक्तियाँ रखती हूँ कि मैं हूँ वो मोम जो अश्कों की गर्मी से पिघल जाए, मैं हूँ वो मोम जो अश्कों की गर्मी से पिघल जाए, सिफर टकराने पर आऊँ तो पर्वत हूँ, मैं
वाह।
मैं औरत हूँ।
औरत हूँ।
बहुत बढ़िया,
क्या बात है,
बहुत खूब बहुत खूब।
बहुत अच्छे।
किसी सहरा में हरियाली की सूरत हूँ, मैं औरत हूँ। सफ़र की सफ़र की धूप में साए सी राहत हूँ, मैं औरत हूँ।
क्या खूब कहा है आपने।
बहुत शुक्रिया,
बहुत बहुत बेहतरीन, इतनी बारीकी से, इतने करीबी से, इतने नाजुकता से जो आप शब्द कह गए कि मैं वो मोम हूँ जो अश्कों की गर्मी से भी पिघल जाए। वाह, बहुत बहुत खूबसूरत। अंजलि जी, वास्तव में पता लगता है कि आपकी कलम की धार क्या है।
बहुत शुक्रिया सर।
तो दुनिया आपको सुनना पसंद करती है। आज मैं जानना चाहूँगा अपने RADIO VITASTA के जितने श्रोता हैं और दर्शक हैं उनके समक्ष आप क्या सुनना चाहेंगे? आज हम आपको वो सुनाते हैं जो आप सुनना चाहती हैं।
अरे वाह, मेरा नाम जोकर का गीत है एक, जीना यहाँ मरना यहाँ, अगर वो सुना दें आप तो दिन बन जाए।
निश्चित। तो आइए दोस्तों, अब हम सुनते हैं अंजलि सिफर जी का पसंदीदा, जो इनके दिल के करीब है, वो गीत फिल्म मेरा नाम जोकर से, जीना यहाँ मरना यहाँ, इसके सिवा जाना कहाँ।